Welcome friend to my YouTube channel Technopix में। तो दोस्तों मैं आज आपको दिखाऊंगा कैसे आप फोटो में आप Dripping effect को लगा सकते हो और आपके picture को बहुत अट्रैक्टिव कर सकते हो। तो कैसे करें तो चलिए देख लेते हैं। दोस्तों इस तरह के बहुत सारे वीडियो आपको यूट्यूब पे पहले से ही मौजूद है, बट क्यों ये चैनल देखें, क्योंकि यहाँ पे इस चैनल पे जो भी वीडियो होगा सब कुछ पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आया है। मतलब कि कोई ऑप्शन पे आप क्लिक कर रहे हैं तो क्यों क्लिक करें उसके डिटेल्स यहाँ पे बोला गया है। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों Dripping effect को लगाने के लिए पहले आपको बैकग्राउंड को आपको रिमूव कर लेना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्शन टूल को यूज कर रहा हूँ, क्विक सिलेक्शन टूल को मैं यूज कर रहा हूँ। आप किसी भी सिलेक्शन टूल यूज कर सकते हो। मैं इसके पहले बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ कि कैसे आप बैकग्राउंड को रिमूव करें, कौन सा ऑप्शन बेस्ट रहे। तो मैं इसके बारे में बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके देख सकते हो। मतलब कि वही पार्टिकुलर वही सेम वीडियो एक दो है, बट बहुत सारे वीडियो के अंदर बहुत प्रोसेस दिया हुआ है कि कैसे आप बैकग्राउंड को बहुत ईजिली रिमूव कर सकते हो। तो अल्टीमेट पहले आपको इसके जो बैकग्राउंड है वो आपको रिमूव कर लेना है और आपके पास जो बेहतर तरीका होगा वो आप यूज कीजिए आपके हिसाब से। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके जो बैकग्राउंड है अल्टीमेट इसे रिमूव करना होगा, आप किसी भी प्रोसेस यूज कर सकते हो। दोस्तों इसके बाद आपको क्रॉप कर लेना है। तो क्रॉप कितना करें कि आप जितना इस Dripping effect को लगाना चाहते हो तो उतना ही क्रॉप कर लीजिए। और ये परफेक्ट नहीं है, मतलब इसके आप चाहे तो इसे छोटा बड़ा कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अभी मैं मैजिक वन टूल के ज़रिए पूरा बैकग्राउंड को मैं सिलेक्ट करता हूँ। अभी control plus shift plus I press करके मैं सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद सब्जेक्ट को मैं एक न्यू कैनवास के ऊपर रखता हूँ और उसके हिसाब से इस photo को रिसाइज कर लेता हूँ। तो ये बहुत इजी है, अगर आपको photoshop के बेसिक चीज़ पता है तो ये आप बहुत इजीली कर सकते हो। तो इसे रिसाइज करके यहाँ पे आपको रख देना है यहाँ पे। दोस्तों इसके बाद ग्रेडियंट को लेना होगा एडजस्टमेंट लेयर से और यहाँ पे आपको एक बार ध्यान में रखना होगा, जैसे कि आपके सब्जेक्ट है उसके हिसाब से इस जो ग्रेडियंट का कलर होगा वही आपको रखना है। आप ये बाद में चेंज कर सकते हो, मैं अभी बाद में चेंज करूँगा, अभी के लिए मैं कुछ भी रख देता हूँ क्योंकि बैकग्राउंड को मैचिंग कराना है। मैचिंग नहीं होगा तो ये ठीक से जो Dripping effect है वो काम नहीं करेगा। इसके बाद इस Dripping effect picture को आपको इस यहाँ पे आपको रख देना है और इसे आपको रिसाइज कर लेना है। तो आप आपके photo के हिसाब से रिसाइज करके इस तरह से इस photo के ऊपर जहाँ पे आप Dripping effect को लगाना चाहते हो तो वहाँ पे आप इसे रख दीजिए इस तरह से। और इसके बाद एडजस्टमेंट लेयर से जाके आपको लाइट एंड पे आपको क्लिक कर लेना है, तो इस तरह से photo हो जाएगा। और इसके बाद थोड़ा सा रिसर्च करके यहाँ पे आपको रख देना है और इसे यहाँ से आपको टिक कर लेना है।
तो दोस्तों ये जो Dripping effect वाला फोटो है ये आपको डिस्क्रिप्शन पे डाउनलोड करने के लिए लिंक मिल जाएगा और इसके साथ ये जो मॉडल के picture है इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एक ही लिंक के अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा, आप एक साथ डाउनलोड कर सकते हो और आपके picture में Dripping effect को लगा सकते हो। ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्जेबल नहीं है। और इसके बाद आपको इस जो picture इसे थोड़ा सा रिसाइज करके और यहाँ पे देखिए यहाँ पे white पार्ट है और ऊपर में जो ब्लू पार्ट था वो थोड़ा सा वाइटनिंग है अभी भी, तो उससे मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ उसके बैकग्राउंड। तो यहाँ पे देखिए अभी क्लियर हो चुका है। अभी दोस्तों अभी लेयर वन एंड लेयर टू को मार्च कर लेना है। लेयर टू में है Dripping effect वाला ये जो picture और लेयर वन पे है हमारा मॉडल, तो इस दोनों को मार्च कर लेना है। कंट्रोल प्लस सी प्रेस करने पर ये दोनों मार्च हो जाएगा इस तरह से, मतलब कि एक ही picture में हो चुका है। अभी इसके जो बैकग्राउंड है इसे जस्ट डिलीट कर देना है। इसके बाद यहाँ पे जो अनवांटेड एक्स्ट्रा जो photo है उसे आपको डिलीट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे लेग, हैंड, इस तरह से जो एक्स्ट्रा photo है, मतलब कि जो Dripping effect के अंदर नहीं आ रहा है उसे आपको रिमूव कर लेना है। मैं यहाँ से पेन टूल को यूज कर रहा हूँ, आप किसी भी लासो टूल को भी यूज कर सकते हो, आपके मर्जी आप कौन सा ऑप्शन चूज करें तो आप यूज कर सकते हो। जो ऑप्शन आपको बेटर लगे वो यूज कर सकते हो, बट यहाँ पे इसे रिमूव करना होगा। जस्ट इसे मैं रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए हो गया। अभी यहाँ पे देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट के साथ यहाँ पे जो बैकग्राउंड है वो मैच नहीं कर रहा है, इसलिए यहाँ पे जो Dripping effect है वो आपको सही सही से नहीं दिख रहा है। यहाँ पे जो photo के साथ सब्जेक्ट के साथ जो आ, कलर है वो बैकग्राउंड कलर ही है, तो मैं यहाँ से इसे चेंज कर लेता हूँ इस कलर को। यहाँ पे देखिए यहाँ पे अब आपके सब्जेक्ट जो होगा उसके हिसाब से ही रखिए, क्योंकि वही यहाँ पे देखिए थोड़ा सा वो हाईलाइट हो रहा है, जो Dripping effect है वो हाईलाइट हो रहा है अभी। तो आप आपको बैकग्राउंड जैसे जो भी रखना है ऐसे रखिए कि जो सब्जेक्ट होगा उसका जो Dripping effect है तो वो आ, मतलब कि हाईलाइटेड हो। इसके बाद लेयर वन को सिलेक्ट करते हुए कंट्रोल प्लस एल को आपको प्रेस करना है और यहाँ पे जो आपका सब्जेक्ट होगा उसके कलर को आप चेंज कर लीजिए। और यहाँ पे अल्टीमेट यही करना है कि जो मॉडल है उस वो बैकग्राउंड के ऊपर हाईलाइटेड हो और जो Dripping effect है वो बहुत अच्छे से दिखाई दे। तो यहाँ पे थोड़ा सा पहले से अच्छा लग रहा है और इसे थोड़ा सा अभी भी रिटच देना है, तो चलिए और भी इसे रिटच करते हैं। दोस्तों इसके जो बैकग्राउंड पे जो ग्रेडियंट है इसे मैं फिर से चेंज करूंगा, इसे रिवर्स कर देता हूं और यहाँ पे इसे हंड्रेड परसेंट है इसे मैं रेडियल कर देता हूं और इसके जो ग्रेडियंट है इसे मैं चेंज करता हूं यहाँ से यहाँ से क्लिक करके आप आपके हिसाब से चेंज कीजिए। मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा हूँ कि कौन सा कलर बेस्ट रहे और यहाँ से मैं रिवर्स को यहाँ से उठा देता हूँ एक बार। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ से एक बार रिवर्स को उठा देते हैं। हाँ, अभी ये राइट है, अभी ये परफेक्ट लग रहा है picture के साथ। अभी मैं ब्रश टूल में जाऊंगा और यहाँ पे कलर ब्रश है, मतलब कि इस यहाँ पे आप ब्रश को चूज करते हो तो ये ब्रश आपके पास photoshop पे पहले से अवेलेबल नहीं होता है, बट अब मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से इस तरह से मैं इस कलर को, फोरग्राउंड कलर को पिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जैसे कि होली जैसा कलर यहाँ पे हो रहा है, मतलब कि dripping effect के साथ मैच कर रहा है। यहाँ से मैं एक लेयर को क्रिएट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसके ऊपर एक इस तरह से कलर देता हूँ और इसे ड्रैग करके बैकग्राउंड पे लेके आता हूँ। ओके, और इसके बाद इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अभी जो ये जो मॉडल है इसे मैं थोड़ा और अट्रैक्टिव बनाऊंगा। मैं फिर से इसे कंट्रोल प्लस एल को प्रेस करूंगा इसे सिलेक्ट करते हुए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो photo अट्रैक्टिव हो रहा है और dripping effect background के साथ मैच कर रहा है और एक बहुत फैंटास्टिक photo अभी हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे जो बैकग्राउंड पे जो मैं एक ऑरेंज कलर का एक जो कलर दिया था, मैं उसे अभी डिलीट करना चाहता हूँ और उस जगह पे मैं और एक अट्रैक्टिव कलर देना चाहता हूँ, तो मैं इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। और यहाँ से मैं फिर से ब्रश टूल को लेता हूँ और मैं एक अलग से एक ब्रश ले लेता हूँ और इस लेयर को सिलेक्ट करता हूँ। नहीं, यहाँ पे और एक लेयर मैं क्रिएट कर लेता हूँ और इसके बाद यहाँ पे इस तरह से मैं इसका जो कलर है मैं रेड कर देता हूँ। अब आपके जो photo होगा उसके हिसाब से कलर को चूज कीजिए और इसके बाद यहाँ पे जो लेयर है वो photo के ऊपर है, तो इसीलिए मैं इसे बैकग्राउंड पे ले आता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो कलर था वो बैकग्राउंड पे चला गया। तो दोस्तों ये dripping effect कम्प्लीटली हो चुका है। तो अब photo पहले क्या था अभी क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना से। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ जानना है तो कमेंट बॉक्स पे आके कमेंट कीजिए। और गिव अवे चल रहा है और इसके लिए आपको जस्ट वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और कमेंट बॉक्स पे आके कमेंट करना है।